Hello viewers, welcome to my channel, मैं हूँ फिजियो अभी जीत और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मैलेट फिंगर की और इसके ट्रीटमेंट की So viewer जो मैलेट फिंगर है, इस कंडीशन में हमारी जो उंगली है, वो आगे की तरफ मुड़ जाती है, यानि की फ्लेक्शन डिफॉर्मिटी में चली जाती है Viewer से जो condition है, वो common ही देखने को मिलती है, cricketers में, footballers में और basketball players में अब बात करते हैं इस injury के mechanism की, यानि ये injury होती कैसे है So viewer जब हमारी उंगली सीधी रहती है, और tip of the finger, यानि की उंगली के इस हिसे में ball लगती है, तो क्या होता है उंगली जो हमारी है, वो आगे की तरफ forcefully मुड़ जाती है, जिसके कारण हमारा जो extensor tendon है, वो stretch होता है और ये जो tendon है इसके कारण तूट सकता है, या फिर जहां पर ये tendon insert होता है, यानि की distal fellings पर वहां से avulgen fracture के कारण ये जो tendon है, वो उखड जाता है सो वियर से जो extensor tendon है, इसका काम होता है हमारी उंगली को सीधा करना लेकिन क्योंकि अभी जो tendon है, वो चोट लगने के कारण, या तो उखड जाता है, या फिर तूट जाता है तो क्या होता है, जो आगे वाला tendon है हमारा, जिसे हम flexor digitorum profundus कहते हैं वो तो अपना काम करता है, और उसका काम होता है, आगे की तरफ उंगली को मोड़ना तो क्योंकि flexor digitorum profundus, जो कि आगे वाला tendon है, वो अपना काम कर रहा है तो वो उंगली को आगे की तरफ मोड़ देता है, लेकिन जो उंगली को सीधा करने वाला tendon है वो अपना action नहीं करता जिसके कारण हमारी जो उंगली है वो आगे की तरफ ही मुड़ी रह जाती है So viewers mallet finger में tenderness यानि की छुने पर दर्द होता है distal phalanx में यानि की इस हिस्से में और साथी साथ जो patient है वो उंगली को सीधा नहीं कर पाता यानि extend नहीं कर पाता So viewers बात करते हैं mallet finger के treatment की तो treatment से पहले हमें उंगली का x-ray निकालना चाहिए जिस से हम पता लगा सकें कि कहीं distal interphalangeal joint यानि की ये जो हमारे उंगली का सबसे उपर वाला joint है वहाँ avulgen fracture तो नहीं है या वहाँ dislocation तो नहीं है यदि avulgen fracture ये dislocation है और ये जो avulgen fracture dislocation है वो हमारे joint surface के एक तयाई यानि की one third part को यदि involve करता है तो ऐसे case में आपको surgery करानी पड़ सकती है लेकिन यदि mallet finger में कोई complication नहीं है तो simply आपको क्या करना है आपका जो D.I.P joint है यानि की ये वाला joint है इसे आप splint की मदद से immobilize करेंगे 6-8 हफते के लिए वियर्स treatment के दौरान patient को अपनी उंगली को हमेशा सीधा रखना है तब भी जब वो अपनी splint को साफ सफाई के लिए उतारे वियर्स ये तो था mallet finger का treatment सो वियर्स मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथी साथ वैल आइकन दवाना ना भूलें ताके आगे आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे